नौवल साड़ी शौप दा दस्वां चेप्टर नौवलावे जिसको लैम मेरी कोई डिगरी होगे रामचंद परेशान हो गया सी क्योंकि हरी ने ए गल काफी उच्ची वास्ट गई सी हरी चुपकर तेरी इस गल नालों नो होर भी गुसा आ जाएगा तू हसके मेरी हैं मैंनू लग दाया के महाजन दूर तो भी तेरी चमक देदांद देख सकते हरी हस्या ते अपना काम करन लगा नाली अपने आप इच अत्ती क्या खंडाला गौंदा रहा रामचन देन विले काफी सुचेत रहा ते महाजन नाल नरजर मिलाउन तो बच दा रहा उचुपच पीते तुरदा फिरदा ते बिना आवाज की ते आपना काम कर दा रहा पर कुछ समय बाद महाजन ने उन्हों अपनी पर्मी आवाज छाग मारी रामचन रामचन देक दम इच्छाड मार के खड़ा होया वो परेशानी नल अपने दो में हाथ मलदा होया महाजन कोल गया जी बाओ जी उन्हें महाजन नू बहुती निमरता नाल पुछेया महाजन ने करीब करीब चिड़क दे होया नू क्या मैं तेनू चंदर दा पता दास दा थे नाली तेनू रस्ता भी दास दे हांगा तो उने जाके देखके लफंगा कर की रिया है उन्हों पुछें के ओधे बापनी दुखान है लिड़ अपनी मर्जी नणा वंदा जन्द है उन्हों कहीं कि मैं उन्हों बुलाया Hai। राम चंदा तर्णेख हुए, जिस्में कि अज गिक हम शान्त हो गया। उन्हों लगया थी कि महाजन्द मी इस गल्दा। पत्ता कि लगए है कि दो दिन पहला शेल्फ साफ करन दा जिड़ा हुकम उन्हें देता सी। माजन ने रामचंदनों रस्ता दस्या मैं पक्की करना चॉना के तु मेरी सारी गल समय ले ए मैंने चॉनदा तु गम हो जाए। फिर तैनू लबल ले, मैंना किसी घूर बंदेसों पे जणा पाएगा ते तुसी सारे गणियां जिको मदे फिर दे रहोंगे कदे कदे मैं सोज़दा मैं साड़ियां दी इस दुकान दा मैनेजरा जा किसे पागल खाने दा रामचन ने रता को परिशानी नाल महाजन वलो दिती है हदायतां दोह रा दिती है कोई पता नहीं सी के केड़ी छोटे जे शब्दनाल महाजन दा गुसा पढ़क पवे खास करके ओदों जदों इस तरां दिया जीव जे मूर्च होंदा सी महाजन सुनदा रहा ते फिर से रहलाया ते रामचंद अपनी किस्मत ते रश करदा होया बार निकल गया कई सालानतों दुकाँच बंदर्यान दा आध्दी सी ते हुणा चंचे ती उनुँ इक तो बादिक कई वरी बार जान दा मॉका मिल रहा सी पलां कपूर हाउस जान दा रहा सी ते होणे मॉका मिले आ सी ए मौकापा में उन्नावदिया ने सी, फेर वी कुछ ताव फरक पैनाई सी चंदरदाकार दुकान तु काफी दूर शेर दे अंदर ले गरीबी लाकेट सी रामचंद अधे कंटे तक लगातार तुर्दा रेया, जेओं जेओं शेर दे अंदर वलनू जानदा रेया त्यों तो एस्ट पीड पड़का वद्धा गया ते आला द्वाला होर गंदा हुन्दा गया इक कोनेच बने हुए छोटे जे हनुमान मंदर तों उपीडी गली वेच मुण गया उन्हों लगदा सी वी रस्तास्तम जानदे महाजने इस मंदर दा जिकर केता सी वेही होना चाईदे जे वापस जाके दसे के वो चंदर दा कार नहीं सी लब सक्या ता महाजने बहुत गुसे होना सी रामचन्द मुडेया छोटे जे मंदर दे कोड़ दी लंगया मंदर दे अंत्रों पंडत दे मंतर बोलन दी आवाज दे नाल नाल कंटियां खड़कंदी आवाज भी आ रही सी गड़ी बहुत तांक सी मसाई एन्नीकु जिवें पुराणियाई मारता ने लोकांदे लंगल नी अपने आपी रता कु रस्ता छाड़ देत्ता होवे उस वेले लोकांदी पीडे नी ज्यादा सी क्यो एक दूजे कोड़ों लंगन समय आपस्च खैर है सान रामचन ने वी बचदे बचोंदे पीड़ विच दी लंगना शुरू केता अपने हत्थांच सबजियाँ दे चोले फड़ी कि चमकीले उतेजक चेरे वली ओरतों दे कोड़ों दी लंगी ते जान्दी हुई अपनी कूणी होदे मार गे रामचन दी कदमी प्यारों उखड गया ते अपने अपनों डिगणों बचोंड ले बां बार नू कड़ी अजेया करदे होए अच्चन चेती होदा हाथो सो औरत दियाँ चातियाँ नू छूगया जड़ी गड़ी विच्चो दी काड़ी कड़ी जा रही सी सस्ते ते गुडे हरे रंग दी सल्वार कमीज दी काड़ी नायलन दी चुन्नी वड़ी ये औरत रुक गई गुस्से नाड़ों उनू कैन लगी है रामजा दे तैनु देसाने उन्हे बड़ी नफरत नाले शबद कई रामजा दे ना कबरा आ गया के ना उखिल सकया ना बूल सकया उन मूर्खा मंखड़ा उस वाल देखता रहा उन्हाफी मंगंड़ी त्यार सी उन्हें बोलन दी कोशिश केती पर कोई शबद ना ओड़े उस औरत दे सकत चेरे ते पागलां वरगा परबाव दखाई देंदा सी एस ते काफी चुरडियां पैया सान हालांके उदी उमरतियां तो वद नीसी जात दे खबरेतो वी काटी होगे गुसे नालो ता स्रीर उदा स्रीर तनेया होया सी रामचंद खुले मून आण उस वल देखता रहा उन्हादी अखाँ अपस्च मिलिया उस वल चाक दी रही गुसे नाल कामब दी रही फिर लोकां दी पीड़ दे विची यू वेख दी चली गई उन्हों कुछ समय नीसी आरे आखर कारोंने अपने आपनों संबालान दी कोशिष की ती उचाद एक दुकान थे रुखया उन्हें सोचया कि जे उन्हों कोई कामकरनली बार पे जियाई गिया ता उन्हों उधा लहा लेणा चाईदए गरमचादा काप उन्हों शांत करेग उन्हें चादा एक काप लिया ते फिर चाव अले वलों तले जारे कुछ गर्मा गरम पकोड़े वी लए उन्हें गरम ते खुशबूदार सान ते राम चंद तो पच बैटके अपने आपमों निगा करन दी कोशिश करदा होया पकोड़े खांदा होया सुस्तान लगा फिर उ उन्हें चानुमान दा मंदर बनिया सी उतुर्दार आखरकार चंदर दे का अर्मूरे पहुंच गया इन्हों देख दे सारी उहरान रह गया एक कारनी से गोई कुछ उगी मातर सी इन्हों देखके लगदा सी एक किसे भी वेले टाय जाएगी दुकान ते करिंदे गरीब सन पर इन्हें ज्यादा गरीब नहीं सान। एस तो बिना चंदर देता कोई बच्चावी नहीं सी जिस ते ओधा खर्च होंदा होए। असी भी एही का ओकार होना चाहिद है। लगदा सी के दर्वाजा होने टोटे टोटे होके डिग पाएगा। उन्हें फिर खड़काया। फिर उची उची आउन्दिया वाजां सुनिया। वो बड़ा हैरान होया। यह तो पहला उन्हें कदे भी चंदर नूची वास्च ग अपनी वास्च रता को माफी वाले पर बावले आंदे हुए पुछे। राम चंद जे बूलोनी लगगा सी कि उधी नजरां चंदर दे पिछले पासे कमरेच पईया। अंदर एक पतली जी औरत कोने चे सुंगडी बैठी सी। उधे चेरे ते उंगलां दे लाल निशान सा दिखाई दे रहे सन। उधे वाल ते हरे रंग दी सल्वार कमीजी उलजे हुए सन। उधे काड़ी चुन्नी फर्षते पई सी। उधे चेरे ते हंजू वे रहे सन। मूँ देक कोने चो थोड़ा जा खून वे रहा सी। उनू चेते आया। इता उही आरत है जिने गड़ी अपनिया नजरां लंबे हटा ले गया। दुकान वड़े पुछ दे हानके तू कदो आयेंगा। उन्हें डरे होए ने पुछया चंदरा चंचेत उसले अजनबी हो गया सी। मैं आवांगा मैं कल आवांगा। मैं ठीक नहीं सी। महा जनू जाके दास दें। कल नू मैं ज हालांके उस बारे काफी डूंगी चिंता रखदा सी। मैं इस संसार दाई कोई की जियोंदा जीव होगे। चंगा फिर कल में लांगे। उन्हें चंदरनू केया। मुड़े आते चाल पेया। और अथ कोन्नेची सुंगडी होई बठी रही। उदे कोडी टूटा पजलो ह हिदा ट्रंक बेया सी। उस दिन रामचंद सारा देनी बेचेंग रेया। उस शाम होई कलाई बार निकलेया। क्योंके कार वापस चांदे समयों किसे नल गाल नी सी करना चांदा। पामी हाले रात दे खाने दा समा नहीं सी होया। फिर वी कम्रेच वापस चांद तो पहल किया कम्रेच दूचे कोनेच बठा एकोर आत्मी चा पी रहा सी। आखर कार तंदूर बढ़ पे आते उस वे चोट दियां लाटा ने लखन दे ठकावट पर एचेरे ते लाल रोशनी फिलोनी शुरू कर देते। रामचंद आम तोर ते उस नल गाल करन तो बचदा सी। क्य कि उन्हों डर सी कि उपने मर चुके पत्रांदी काल शुरू कर देगा। पर आज जो अजे भी चंदर दी पत्नी बारे ही सोच रहा सी। उपता करना चौंदा सी कि ठीक भी है जा नहीं। हालांकि उन्ही बेदर्दी नल उत्तों चला आया सी। पर कित्ता भी की जा सकदा स आखर कार उचंदर दी बीवी सी, उचंदर दे करेलू मामलियांच दखल नहीं सी दे सकदा। फिर वी उचौंदा सी भी किसे तो पुछे क्यों ठीक ठाक सी। ते की उन्हें रोणा बांदकार देता सी। इसली उन्हें लखन दे चेरेवल देख्या जी ते दुखने पकिय लकीरां चाड़ दियां सी। पुछन लगा की हाला। लखने उपर देख्या फिर रुशांत आवास चाखन लगा। आज मेरे पतरदा जनम देला है बड़े पतरदा। ओ रामचान ने किया। ते गाले थी समापत हो गई। उन्हें चादा एक कप लेया थे सबजी नाल दो रोटियां खा दियां। बहुत ज्यादा चा पीनदा सी। ते वो जानदा सी कि बहुत ज्यादा पीर है। उन्हों सिर्फ चाद ही आदत सी। जड़ी हो दियां सब मुश्कलां दा जवाब होंदी सी। हर सिर धर्द, हर सोच, हर गुंजलत, महाजन दी। हर डांट दा जव चाही होंदी सी। वो जानदा सी उन्हों निचार नहीं पेनी चाही दी। इस नल कदे कदे उधी पेड़ी गैस हो जांदी है। लखन अपने टाबेच काम करदा हुए अपने नौकरा नल गल्लां करदा इंज चल फिर्रयां सी। जिवें कोई मिशीन हुए। उधी जिमें नेत्र हीन बंदेदियां हुंदिया हान। जो दो रामचंदे नेड़े आया तो रामचंदे होसला करके पुच्छी लिया। तेरी बीवी ठीक ठाक है। इना शब्दां ते लखन दा मुखोटे अरगाचे रा पलां चीता आ गया। नहीं ठीक नहीं पंद्रां साल ह होगे पर पुल दी ने मैं थी आके दाल बनोना सबजियां पुकाना अजया कर दे हुए पुल जानना फिर मैं आउना ते तनियां छिड़कदां पुदीने दी चिटने बनोना लोड तो वद खीर पकालना ताके पुल सकां परो परो अंदर बैठी रूंदी रंदिया फोट तो शाम उननों दरबार साब लेके गये ताके सच्चे पाशादियां सीसां ले सकीए ते उना देना नूओ चेते कर दिया जदो छोटे ने रासमलाइी खा दी इसी गोल पता नहीं पीड़े हलवाई दी दुकानते ले गया सी थे उत्थे उन्हें रास मलाई खा दी सी उससे रात उनू उल्टियां टटियां लगियां बच्चे विचारे देता पेच पाणी दा तुपका तक ने सी ठेर दा मैं ती उधी माँ उनू हस्पता ले गए सी असता कब राटनाल मर्दे जा रहे सांजधो ठीक हो गया तावी लंमे समेता कसी उदा किनना इत्यान रख्या सी साढ़ी चोई कजना तडके उठके पाणी उबाल दा ताके उधे जागन तो पहला पहला ये पाणी थंडा हो जये ऊबैठी ये ना सारी आं गल्ला नू चेत्ते कर दी रहं दिये किनिया सारी यादधा हन। वो तो पुल दी नहीं। ना मैनू पुल अन्दिया। तैनू पत्या की की होया सी। रामचंदा पेट तण गया। उनी सी जानना चौन्दा। पर हुन पिछे मुढना सौखा नहीं सी। लखन ने अपनी तेमीत एक सार वास्च कहना जारी रखिया। जे उस देन स्वेरे सानू पता हुन दा कि इनने प्यानक सिट्टे निकलने है। तासी कटो-कट वैगरू अगे अर्दास ता करलें दे। असी गुर्णान की जीदा शीर्वाद लेंड लेंडी अर्दास कर ये ता खुद रबदाई कार सी जित्थे उने साड़े बच्चया नालों कुझ होन देता जा खबरे राभवी कुझ करन जोगा नहीं होना। कदे-कदे असी ओस नाल गुस्से हो जाने हैं। कदे-कदे असी ओस ची यकीन करना वी बांध कार देनने हैं। फेर वी असी डर जानने हैं जे साड़े बच्चया नी रूहाओ दी निगरानी छोईयां तकी होईगा। तेके ते साड़ी बेविश्वासी साड़े बच्चया नी रूहानू पर मातमा दे निडे जानतों रोकता नी रही। अन तक लखन सिंग पूरी तरह बित्य समय चे जा चुका सी। उ बड़ी उच्ची वास्ट गाना गार्या सी जड़ा मैननू बिलकुल भी पसांद नही सी। मेनू चिड कया। मैं सोईदा सी के गाना अश्लील हैं जे उन जे उन वध गर्मी लग दी सी ते उच्ची उच्ची वास्च गौणा सी। बस मैनू तांग करली छोटे ने अपनी मां दी गल सुनन तो इनकार कर देता अपने परवार दी आखरी चड़ अपनू चेते कर दे होई लखन सिंग दे चेरे ते हलकी जी मुस्कराट खेलन लगी सची गलते है कि मैं ते मेरी पतनी भी चगड़ पैसा मुंडे ना चुके सान इस तो बात छोटे ने की किता कि नीले रंग दी ओपैस शोके बननी शुरू करती जड़ी मैं उनू लेयाके नी लग दिए मैं इस नाल खूब सूरत लगदा मैं हस पया पर अ दी मां खेया कि रब्रें उननू त्यांदितियं हो scrape घाड़ और कटो काटो अपनी माधियां पाव नवानू ता चंगी तेना समझ सक दियां ओवी जून मी ने दे गरम देना दोरान मैंनू गाकांदा त्यान रखनली बाटा बेच जाना पेंदा सी दोवे मुंडे अंदर बैठी मानू तांग कर दे रहे कदे शर्बत बना उली केंदे कदे पुछ दे कि उन्हें मेरे नल शादी क्यों किती सी ते किसे अमीर आदमी नल क्यों किती था कि उन्हान पगांदे नवियां जा पुराणियां होन बारे चिंता ना करनी पेंदी कदे उना दी किसे गलते हस पेंदी कदे गुस्से हो जान दी आखर कारे इना दुखी हुन दी कि अपने वाल पुट्टन ली तियार हो जान दी ओ उनू इना तंग कर रहे इसी ते आखर कारोना नू कैन लगी तुसी दोहाने कपड़े ता पाई लए है बार दफा क्यों नहीं हो जान दे ताके कंटा दो कंटे में चैनल बैठ सका उना तुरंती क्या क्यों दोहें कंपनी बाग जा रहे है उना दी मा कैन लगी नहीं यह बहुत दूर है उस ते वड़्डा कैन लगा चंगा फिर असी दरबार साब चले जाने है ते एस ते मेरी पतनी सच मुच गुसे चागी ता तो आड़ेली दरबार साब ते कंपनी बाग जा कोई फर्क नी इक पासे सिखांदा सब तो पुवित्तर गुर्दवारा दूजे पासे एक सदारन बाग पर एना दो आण डंगरानू ता एनाज कोई फर्क दिखाई नी देंदा नई नई बस बार दफा होजा जाओ होन इसते दो में जने दरबार साब चले गे इत्ते लखन सिंग रुग गया रामचान नोदा धर्द जारा तोरते मैसूस हो रिया सी पर उने फेर भी कुछ ना के आओ लखन वल्लों होर गल करन दी उडीक करदा रहा हालांके उनू बाकी दी कहाणे भी पता सी सिख मूलवादी दरबार साब च लुकेसान इंद्रा गांदी दे होकम होय पार ती फाज ने दरबार साब नू केरा पाया उना दे पैरांच भूट पाये सी ते सिख जे तक वी इस गलनू माफ करन ली त्यार नहीं क्योंके उता अपने गुर्धवारियांच दाखल होन तो पहलना अपने पैर साफ कर दे मूलवादियां दे फाज वे चाले लड़ाई और गिंत बेगुना लोक दरबार साब दे दर्शन ले आए लोक शर्दालू जिमें क्या खबारां वाले नू केंदिया अंदर फास गेते न दिया और गिंत दिल कंभावू कहाणिया शिखान बुरी तरा मारे आगया अखला रहा गया गोड़ियां मारती हैं बच के आए हुए चेशम दीद गवाहने गलां दसी आपर फाज ने गल परवान नहीं किती बाच चेस तरह नियां रिपोर्टाओं याईयां के लाशांदे टेर फाजी ट्रकांच लदगे लजाए गए इस सारी यां गलां अगेनं लगा मेरे बचे उना मेरे बच्या नियां बाहा उना दिया पगा न पिठा पिछे बाह न देतियां उना नानूहो राग कता आर्च खला रहा ते फिर गोड़ि मारती ते कई हो रणुवी गोडी मारी सानुतावना दिया लाश्चावी नीसी मिलिया सानुताई गल सत्विंदर सिंग ने दसी जिड़ा उत्थो बाच निकले आसी रामचंद बुत बन वांग बैठा रेया उन्हें ये ना पुछिया के सत्वंदर सिंग कौन सी किनी खौफ नाक गल सी खास करके इसलिए क्योंके मेरे चोटे पुतर ने नमी पग बननी होई सी नीले रंग दी मावा लगी लंबी थे उन्हाने मेरे बिच्चे दे हाथे से पग नालो दी पिठ पिछे बन ले होने अपनियां चोटियां जियां जिन्दगियां दे आखरी पल उना ली किन्ने ड्रोने होई होनगी उपल जदो जान दे सन के उन्हादी मौत समने खड़ी है हाई उदो में किन्ने सोने ही सी मैं अकसर उन्हानु कहा करता सी कि उप बंदरा वर्गे लग दे है पर उदो में सच मुची बहुत सोने सी कि उन्हानु मरना पया क्यों क्यों वो उस दिन कंपनी बाग क्यों ना चले गई तन्वाद चलता